तो नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे K44 का इंटरलॉकिंग और उसका कंट्रोल वायरिंग कैसे होता है। तो सबसे पहले हम देखना चालू करते हैं, जो 60 के वी का ट्रांसफार्मर है वहाँ से सप्लाई 415 वोल्ट बाहर निकलती है और रेड येलो ब्लू और एक ब्लैक के साथ न्यूट्रल के साथ सप्लाई HRC fuse 100 ampere में इन करती है। जब 100 एम्पियर में इन करती है तो वहाँ जो सप्लाई होता है तीन फेज तो HRC fuse के द्वारा आ जाता है और एक फेज न्यूट्रल डायरेक्ट रहता है, ठीक है। और वो सप्लाई K44 contactor के नीचे आ जाता है, इनपुट में आ जाता है, ठीक है। <clears throat> CONTACTOR क्या है, दीवार में इंस्टॉल रहता है तो सप्लाई उसकी नीचे आ जा, ऊपर आ जाती है। तो ऊपर की तरफ K44 की सप्लाई आ जाती है इनपुट में। अब जब CONTACTOR लगता कैसे है, देखें CONTACTOR दो प्रकार का इस समय चल रहा है। एक आ रहा है 415 वोल्ट से चलने वाला कॉइल वोल्टेज और एक आ रहा है 230 वोल्ट का। तो पहले वाले जो चल रहे होंगे 230 का होंगे। तो ये अभी जो आपको हम दिखा रहे हैं ये 415 वोल्ट पे। 415 वोल्ट कैसे चल रहा है, देखिए यहाँ से एक रेड फेस इसने ले लिया है, यहाँ से रेड फेस एक उसी CONTACTOR K44 के एक फेस से रेड ले लिया। फेस कई बार क्या है K44 के फेस से भी ले लेते हैं, कई बार क्या करते हैं आप देखेंगे तो जो 100 एम्पियर का चार्सी फ्यूज है F44 वहाँ से भी एक फेस उठा लेते हैं। यहाँ से उठाइए, यहाँ से बात बराबर है तो कई लोगों को देखोगे आप यहीं से फेस उठा लेता है। कईयों में आप देखोगे तो K forty four F forty four H R C fuse के 100 एम्पियर का जो फ्यूज लगा हुआ है वहाँ से आता है। तो लमसम ज़्यादा कोचे में आपको यहाँ से मिलेगा। इस फ्यूज़ के पास से एक फेस उठा लेता है और वो फ्यूज़ जो फेस यहाँ से 415 वोल्ट है वो चला जाता है ग्लास फ्यूज नंबर 2 एम्पियर के 72 नंबर ग्लास फ्यूज पे 2 एम्पियर का होता है, वहाँ पे चला जाता है। वहाँ जब सप्लाई निकलती है फेज तो K43 contactor के NC में जाती है। NC में इसलिए जाती है कि K43 LMS का CONTACTOR होता है। जो K43 on हो जाए तो K44 on ना हो, ये आपस में K43 और K44 का आपस में इंटरलॉकिंग है। तो जब वो CONTACTOR ऑन हो जाएगा तो जो NC है वो NO हो जाएगा। जब NO हो जाएगा तो अगले सप्लाई पास नहीं करेगा। तो ये इसको चेक करने के लिए K43 के NC में सप्लाई ले जाता है और K43 के NC में जब ऑफ रहता है तो वहाँ सप्लाई पास होती है और CONTACTOR का A1 बन जाता है। इस तरह से एक फेस इसको मिल गया। अब CONTACTOR ये आपको चेक कर लेना है CONTACTOR 230 वाला है या 415 वाला है। अगर 415 वाला है तो फिर एक फेस या तो आप F45 100 ampere के दूसरे फ्यूज़ से वहाँ सप्लाई ले सकते हैं या CONTACTOR के इनपुट से ही एक सप्लाई ले लेंगे और वो डायरेक्ट CONTACTOR का A2 दे देंगे। अब यहीं पे बात आती है कि अगर CONTACTOR 230 का हो तो क्या करेंगे। जब 230 का होगा तो जो ए वन है, ए वन जहाँ से आया वैसे सेम रहने देंगे। ए वन आप F 44 की फ्यूज के पास से एक ए वन उठाते हैं और ले इसके ए वन देते हैं। अब जो ए टू है, अब ए टू क्या करेंगे, यहाँ पे जो फेस से हमने ए टू उठाया है, येलो से जो ए टू उठाया, इसको येलो से नहीं उठाएंगे, इसको न्यूट्रल से उठाएंगे। न्यूट्रल से यहाँ से CONTACTOR के पास जो देखेंगे CONTACTOR चार रो का होता है, रेड येलो ब्लू और न्यूट्रल। तो न्यूट्रल से एक हम लोग वायर ले लेंगे और सीधा ए टू दे देंगे। तो इस तरह से ये CONTACTOR 230 पर ऑपरेट हो जाएगा। तो वो आपको चेक कर लेना है CONTACTOR 230 का है कि 415 का है। इस CONTACTOR में क्या है, कोई अलग से रोटरी नहीं है। जैसे ही ट्रांसफार्मर साठ के ट्रांसफार्मर सप्लाई जाती है और ट्रांसफार्मर जैसे ही ऑन होता है वैसे ही K44 भी ऑन हो जाता है, क्योंकि डायरेक्टली रहता है सप्लाई यहाँ पे, इसके बीच में कोई रोटरी नहीं है, ठीक है। और K44 जब ही ऑन होगा जब K43 ऑफ रहेगा। K43 ऑन हो जाएगा तो K44 ऑफ नहीं होगा। जो RC FILTER देखेंगे वहीं पे, तो K44 के ऊपर से ही इनपुट से ही चार तार ले लेते हैं, रेड येलो ब्लू और एक न्यूट्रल लेके RC FILTER में दे देते हैं। RC FILTER दो प्लेटों का रहता है, किसी का किसी किसी का एक प्लेट का भी रह, रहेगा। ये क्या करते हैं कि तीनों तार को आपस में एक प्लेट को दूसरे से लूप कर देते हैं और एक जगह कहीं प्लेट में सप्लाई दे देते हैं। और जो नीचे देखेंगे तो एक यहाँ एक प्लेट को अर्थ कर देते हैं और इसको भी लूप दे देते हैं और एक न्यूट्रल कर देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आरसी प्लेट को भी सप्लाई K44 के ऊपर से भी दे देते हैं और इस तरह से हमारा K44 ऑन होता है। तो K44 में कोई अलग से रोटरी नहीं है। अब ये K44 ये ऑन होता है, अब ये सप्लाई निकल के और सीधे जो एसी प्लांट का एमसीबी का 440 का बस बार है वहाँ पे चले जाएगा और सभी एमसीबी को सप्लाई यहाँ से मिल जाती है और सबको ऑन करते हैं तो ये ऑन होने लगती है। तो इस तरह से K44 का इंटर इंटरलॉकिंग है और उसका कंट्रोल वायरिंग है। तो एक बार फिर देख लीजिए, अगर 415 का है दो फेस यूज करेंगे, अगर 230 का है तो एक फेस एक न्यूट्रल यूज करेंगे। कहाँ से यूज करेंगे फेस और न्यूट्रल, तो या आप एच आर सी फ्यूज़ सौ एम पी के एच आर सी फ्यूज़ के पास से उठा लीजिए फेस, या CONTACTOR के इनपुट ले लीजिए। तो सबसे आसान मतलब रहता है जो वायरिंग है कंपनियों का, वो F44 जो एच आर सी फ्यूज़ सौ एम्पियर का है उसके पास से ही सप्लाई ले लिया जाता है एक फेस, और जो एक फेस है F45 के पास से ले लिया जाता है और इस तरह से CONTACTOR को 415 मिल जाता है। अगर न्यूट अगर यही CONTACTOR 230 का रहता तो जो ये एक फेस ए टू फेस से ले रहे हैं इसके बदले में हम यहाँ न्यूट्रल से लेंगे, सेवन नंबर से यहाँ से लेंगे और इस तरह से ये CONTACTOR ऑन हो जाता है, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।